सल्मान खान को लेकर एक बार फिर से क्यार के ने उगली आग जी हाँ जैसे के आपसे भी जानते हैं कि बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट क्यार के यानि कमाल राशित खान हमेशा सही सोचल मीडिया पर अपनी बातों को लेकर चर्चाओं में रहते हैं फिल्म के रिवीव हो या फिर किसी सेलिविडिटी पर कमेंट करना हो क्यार के बिलकुल भी पीछे नहीं अरते लेकिन ऐसे मैं भाईजन सल्मान खान को लेकर उन्होंने कुछ ऐसी बाते कह दी है जिसकी वज़े से अब सोचल मीडिया पर काफी ज़्यदा हंगामा मच गया है क्या है पूरा मामला हम आपको बताते हैं दरसल बिग बोस सीजन 13 के कंटेस्टन और रश्मी दिशाई के बॉइफरेंड अरहान खान पहले से शादू चिता है फैस का कहना है कि सल्मान खान ने एक होस्ट नहीं बलकी एक भाई की तरह रश्मी को अरहान के वजासे में फसने से बचाया है लेकिन एक तरफ जहां सल्मान खान के रश्मी को अरहान का सच बताने पर फैस उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं नहीं दूसरी और बिग बॉस के एक्स के अंटेस्टन क्यारके ने सल्मान खान को लेकर बड़ी बाते कह दिये हैं और क्यारके को सल्मान की ये बातें बिल्कुल भी पसंद नहीं आई अरहान को नेशनल टेलिवीजन पर सब के सामने बे निकाब करने पर क्यारके ने सल्मान खान के लिए अपना गुसा चाहिर करते हुए उन्हें घरी खोटी भी सुनाई है सल्मान खान को लेकर क्यारके ने बी हाली में अपने ट्वीटर हैंडल पर दो ट्वीट किये हैं एक ट्वीट में उन्हें लिखा है एक स्ट्रगलर को नेशनल टेलिवीजन पर बेजित करना बेहत घिनोना है हलाकि मैं अरहान को पसंद नहीं करता हूँ लेकिन सल्मान खान को ये सब रश्मी को चुपचाप अलग से बताना चाहिए था आज सल्मान खान ने अरहान का करियर खतम कर दिया है जो बेहत दुख की बात है इतने नहीं क्यारके ने अपने दूसरे ट्विट में सल्मान खान को लेकर अपनी भरास निकाली और दूसरे ट्विट में उन्हों ने लिखा इजज़ सभी की होती है सल्मान को भी इंसान को इंसान समझना चाहिए सल्मान खान ने आज अरहन को बरबाद करके ये साबित कर दिया कि सक्ष को बहुत गरूर है और अल्ला को ये गरूर बिल्कुल पसद नहीं है तो दोस्तों इस तरह क्यार के ने सल्मान खान को लेकर अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर दो टूइट किये जिन दो टूइट में सल्मान खान को लेकर क्यार के ने आग उगली इसे के साथी आपको ये भी बताना चाहेंगे क्यार के बिग बॉस को करीबी से फॉलो करते हैं और कंटेस्टन को लेकर अपने बिचार सोचल मीडिया के जरिये सब के सामने रखते हैं और ऐसे मैं जब रश्मी दिशाई को लेकर ये खबर सामने आए तो क्यार के आपने आपको रोक नी पाए और सल्मान खान को लेकर ये सारी बाते उन्होंने सोचल मीडिया पर लिख डाली